इस सृष्टि की रचना brahma द्वारा की गई। संसार के प्रत्येक जीव का निर्माण brahma ने ही किया है। तो दोस्तों, क्या आपने कभी विचार किया है कि इस सृष्टि के रचयिता brahma, जिनकी पदवी इतनी उच्च है, उनकी पूजा क्यों नहीं की जाती? पूरे विश्व में brahma के केवल गिने चुने ही मंदिर है, जिनमें से केवल राजस्थान के पुष्कर में brahma मंदिर सबसे प्राचीन और प्रसिद्ध है।
ऐसा क्यों? आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि क्यों brahma की पूजा नहीं की जाती है।
Brahma ji से ही वेद ज्ञान का प्रचार हुआ। उनके चार चेहरे, चार भुजाएं और प्रत्येक भुजा में एक एक वेद है। परंतु बहुत ही कम संप्रदाय है जो उनकी आराधना करते हैं। उनकी पूजा न होने के सबसे मुख्य और महत्वपूर्ण कारण पर हम इस वीडियो में प्रकाश डालेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बार Brahma ji को सृष्टि के कल्याण के लिए धरती पर एक यज्ञ संपन्न करना था। यज्ञ के लिए स्थान का चुनाव करने के लिए उन्होंने अपनी बांह से निकले एक कमल को धरती पर भेजा। वो कमल राजस्थान के पुष्कर में गिरा। इस पुष्प के यहाँ गिरने से एक तालाब का निर्माण हुआ और Brahma ji ने यही स्थान यज्ञ के लिए चुना। परंतु यज्ञ के लिए Brahma ji की पत्नी सावित्री समय पर नहीं पहुंच पाई। इस यज्ञ को संपन्न करने के लिए एक स्त्री की आवश्यकता थी। यज्ञ का समय निकला जा रहा था, परंतु सावित्री नहीं पहुंची। यदि यज्ञ समय पर नहीं संपन्न होता तो इसका लाभ नहीं मिल सकता था। इसलिए Brahma ji ने एक स्थानीय ग्वाला से विवाह कर लिया और यज्ञ में बैठ गए। यज्ञ आरंभ होने के थोड़ी देर पश्चात ही जब सावित्री पहुंची तो अपने स्थान पर किसी दूसरी स्त्री को देख क्रोधित हो उठी और Brahma ji को श्राप दिया कि इस संपूर्ण पृथ्वी पर कहीं तुम्हारी पूजा नहीं होगी और कोई भी व्यक्ति तुम्हें पूजा के समय याद नहीं करेगा। सावित्री को इतने क्रोध में देख सभी देवता डर गए और सबने सावित्री से विनती की कि वह अपना श्राप वापस ले ले। तब सावित्री ने क्रोध शांत हो जाने के बाद कहा कि जिस स्थान पर आपने यज्ञ किया है, केवल इसी स्थान पर आपका मंदिर बनेगा। इसी कारण केवल पुष्कर में ही Brahma ji को पूजा जाता है। मान्यता है कि क्रोध शांत होने के पश्चात देवी सावित्री पास ही स्थित एक पहाड़ी पर जाकर तपस्या में लीन हो गई और आज भी वहां उपस्थित है और अपने भक्तों का कल्याण करती है। यहां आकर विवाहित महिलाएं अपने समृद्ध वैवाहिक जीवन के लिए मनोकामना करती है। Brahma ji का पुष्कर में स्थित यह मंदिर बहुत प्रसिद्ध है और अजमेर आने वाले सभी हिंदू पुष्कर में brahma मंदिर और वहां स्थित तालाब के दर्शन करने अवश्य आते हैं। और दोस्तों, यहाँ पर हमारी आज की वीडियो brahma की puja kyu nahi ki jati समाप्त होती है। आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। Explained Unexplained चैनल लेकर आता रहेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी। नमस्कार।